बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस उन्रती कंपेटिशन क्लासिस के यूटूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा भारतिया अर्थ सास्त्र के बारे में यह होगा इसका भागवन और इसमें हम कवर करेंगे अर्थ सास्त्र और अर्थ व्यव दोस्तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप इस वीडियो को पहली बार वाच कर रहे हैं तो आप एक बार लुसेंड जी के की वीडियो की प्लेलिस्ट में आप जाना वहां पर इस बुक के आपको तमाम वीडियो मिल जाएंगे आप उन सभी वीडियो को एक बार जरूर रखें अगर आपके पास यह बुक नहीं है तो आप मार्केट से जाके यह बुक आज ही परचेस कर लें क्योंकि मैं इस बुक में आपको क्यों बताऊंगा इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपके सभी एक्जाम के पॉइंट अवियो से बहुत इंपॉर्टेंट साव करने के लिए मैं इस बुक का परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा वहां से आप किलिक करके अमेजन के थुरू भी आप इसकी शॉपिंग कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखिए सबसे पहले हमको पता होना चाहिए कि अर्थ सास्त्र अक्चली होता क्या है देखिए अर्थ सास्त्र में मानव की आर्थी गति वीदियो का अध्यन करा जाता है तो कभी कभी आपसे अंग्जाम में पूछ लेता है कि आर्थिक गती वीडियो का अध्यन कौन से छेतर में किया जाता है तो उसको बोलते हैं अर्थ सास्तर जबकि अर्थ व्यवस्ता है एक अधुरा सब्द अगर इसके पूर्व किसी देश या किसी छेतर विसेश का नाम नए जोड़ा जाए वास्ता में जब हम किसी देश को उसकी समस्त आर्थिक क्रियाओ के संदर्व में परिभासित करते हैं तो उसे बोलते हैं हम लोग क्या अर्थ व्यवस्ता अर्थ वरस्ता की definitions अलग है और अर्थ सास्त की definitions बिलकुल अलग है तो इसी तरह से आपने अपनी बुक को highlight करना है या फिर किसी अलग color के pen से इस point को आप underline कर लेजिए अपनी बुक में उसके बाद हम बात करते हैं कि राष्टे आये वगरा क्या होती देखे पॉइंट नंबर बन है कि भारते अर्थ वरस्ता गरामिट तथा क्रसी पर अधारित अर्थ वरस्ता है जो स्वितंत्रता के 60 वर्स बाद भी भारत की 52% जो जन्संकिया है वो क्या है शरम सक्ती जो है उसकी जो labor जो power है हमारी इंडिया की वो क्रिसी छेतर पर depend है मतलब की जो भी शरम सक्ती है उसका 52% क्या करता है खेती करता है बाकी लोग अपना business, personal काम, कोई job, MNC company में, government sector में तो 52% कहां पे इंगेज है वो है आपके क्रिसी छेतर में तथा राश्टिया आये में इनका योगदान मात्र कितना है 14.1% सोचिए maximum सरम सक्ती 52% जो लगी हुई है क्रिसी में लगी हुए लेकि फिर भी क्रिसी का योगदान जो है राश्टिया में मात्र कितना है 14.1% इसके अधार पर हम लोग ये कह सकते हैं कि भारतिया अर्थ विवस्ता अभी भी क्रिसी परधान ही है तो भारतिया अर्थ विवस्ता जो है क्रिसी परधान है क्यों क्यों कि यहाँ पर 52% सरम सकती क्रिसी चेतर में इंगेज है लगी हुई है उसके बाद हम बात करते हैं कि 45% पुन्जी सारवजनिक चेतर में निवेस किया है मतलब सरकार ने लगभग 45% पुन्जी है वो सारवजनिक चेतर में निवेस किया है इसका और उसके बाद हम बात करते हैं आप से कि प्रती व्यक्ति आये कितनी है 2011 के अनुसार ये बोलता है वर्ल्ड बैंक ये रिपोर्ट किसने दी है जो ये रिपोर्ट आपके सामने परजेंट करी गई है तो वीसल बैंक के अनुसार वर्ष 2011 में भारत में प्रती व्यक्ति आये कितनी आखी गई है तो ये आखी गई है 1410 डॉलर और उसके बाद हम बात करते हैं कि देश में निर्धनता रेखा से नीचे की जनसंक्या कितनी है तो ये है आपके 26.93 करोड अब अब सहर ये भी सोच रहे होंगे कि इस तरह से कुश्चन्स एक्जाम में कहां पूछेगा ये डॉलर करोड जनस तो वहां पे GS Paper 1 में ये कुश्चन्स पूछ सकता है SST में ये कुश्चन्स आपसे नहीं पूछेगा लेकि SST में आपसे ये कुश्चन्स पूछ सकता है कि 2011 में भारत परतिवक्ति आये कितनी आकी गई थी World Bank के द्वारा 20 Bank के द्वारा तो आपको ये amount 1410 डॉलर आपको या काफी important है जो येलो से कर रखे मैंने highlight वो तो आपको याद करने करनी है जो इनसे भी ज्यादा important है वो मैं आपको अलग से बता रहा हूं यह देश की कुल अबादी का कितना परसंट भाग है तो ये है आपका 21.9% बिरोजगारी का इसतर काफी उचा है एक्चली बिरोजगारी बहुत ज़्यादा है भारत में आप जैसे कि जानते होंगे कि 1200 वेकेंसी निकलती है कम से कम उस 1200 वेकेंसी के लिए कितने लाक प्लाद भोसब क्या के बिरोजगार है ना वह कहने कि रोजगार के तलस में तो फ हर रहे हैं आप फिल क्यों करते हो आप फाउम फिल इसन्यार करते है कि आपके पास एक्षली doveouses नहीं को रोजगार नहीं है अपना पो सक्कर यए लगा लिए ट्वंटादी एठ मिलीयर जो continue बढ़ती जा रही है अब हम बात कर रहे हैं कि देखिए कि इसमें सकल घ्रेलू बचत की दर काफी नेची है और इसका अनुमान कौन लगाता है इसका अनुमान लगाता है अब देखिए इसमें जो हालेट कर रखा वो देखिए विस्व विकास रिपोर्ट 2012 के अनुमसा 2010 में क्रैस सकती शम्तर सको बहुत है पर्चीसिंग पावर पैरिटी की द्रश्टी से भारती अर्थवरस्ता विस्व की चौत्थी बड़ी अर्थवरस्ता है भारत से बड़ी तीन कॉन कॉन सी हैं एक उयुस से चीन और जपान जयाद रएक हैं यूऊ से चीन और जापान फोर्ट इंबर पे आता है कॉन इंडिया राश्टिय आये क्या होती है देखिए भारत की राश्टिय आये प्रतिविक्तिय आये की गर्णा का पर्थम परियास किसने करा था पहली बार राश्टिय आये का जो आकलन करा था ये फॉर्मला जो बनाया था वो किसने बनाया था वो बनाया था दादा भाई नरोजी ने कब बनाया था 1867-68 में इसका इन्होंने फॉर्मूला दिया था कि परतिव्यक्ति आय हमें इस परकारते भालत की आंख सकते हैं इसके द्वारा हम राश्टे आय निकाल सकते हैं और नरोजी के आकलन के अनुसार 1868 में परतिव्यक्ति आय कितने थी वो थी आपकी 20 रुपे मात्र 20 रुपे यहती प्रती व्यक्ति आये आपने एडुकेशन कंप्लिटली इंडिया में करी पूरी एडुकेशन आप डॉक्ति बन गए लेकिन आपको क्या होगे आप बाहर देश के ऑफर आ गया आप बाहर किसी कंट्री से इंडिया से बाहर चले गए तो वहां पर अर्निंग कर रहे हैं लेकिन उसका कुछ आमांट अपना वहां का एक्सपैंस अडा करके तो वह सब भी आये क्या होती है इसमें एड होती है इंडिया रुपीश तो एड हो गए होगा लेकिन जो आप बाहर जाके डॉलर में कमा रहे हैं वह भी एक नुमेरिक के हिसाब से क्या रुपीश उसका चल रहा है वह एड इसमें हो होगा तो आप इस तरह से आप इसको याद रखे रहा ठीक है तो भारत में राश्तिय आये के आकड़े वित्ते वर्स क्या-क्या है एक अप्रेल से 31 मार्स तक इसको मापा जाता है अब हम बात करते हैं जी एनपी के बारे में जी एनपी को ग्याद करने के लिए देश के नागरिकों को विदेशों से प्राप हुई आये को सकल घरेलू उत्पाद में जोड़ देना चाहिए इसी परकार देश के अंदर विदेशियो द्वारा उत्पाधित आए को सकल घरेलो उत्पाध मतलब GDP में से घटा दिया जाना चाहिए तो GNP का फॉर्मला क्या बनता है GDP प्लस X-M X का मतलब देश वाक्षियो द्वारा विदेश में अर्जित आए और M का मतलब है विदेशियो द्वारा देश में अर्जित जो आए करी गई थी वो इसमें से माइनस हो जाएगा अगर आप कहीं बाहर जाकर कि अपनी अर्णिंग कर सकते हैं देश तो बाहर के देश भी यहां पर आकर अर्णिंग करते हैं तो उनकी आये क्या होगी उनकी जो आये हैं वो अपनी कंट्री में भीज रहे हैं तो वो तो माइनस करना पड़ेगा यहां पर तो इसलिए यहां पर हमने यह चीज कर आए अब होता है NNP, NNP मतलब होता है कि सुध राष्टे उत्पात ग्याद करने के लिए GNP में से पुझी स्टॉक की खपत मतलब मुल्य हास को घटाना पड़ता है अब हम बात करते है राष्टे आए राष्टे आए बराबर होती है NNP मतलब बजार कीमत पर NNP माइनस अपर्ट्यक्षकर प्लस सबसीडि आर्थिक आयोजन देखें आर्थिक आयोजन वह परिके दिया होती है जिसके अंतरगत पूर्व निधारित उदेश्यों की पूर् तो इसके कौन-कौन से उदेश्यों होते हैं भारत में तो इसका पहला है आपका आर्थिक संवर्दी, आर्थिक वे समाजिक ऐसमानताओं को दूर करना, गरीबी का निवारन करना तथा रोजगार के अफसरों को बढ़ावा देना 1947 में क्या हुआ था कि पंडीत नहरू की अद्यक्ष्टा में आर्थिक नियोजन समेती गठित की गई थी, तो यहां से एक कोश्चन से आप से ये पूस्ता है कि आर्थिक नियोजन समेती का गठन किस ने करा था, तो वो करा था आपका पंडी जवाहलाल नहरू ने कब करा 1947 में इसके बाद हम बात करते हैं कि भारत में अब तक दस पंचवर्थी योजना लागू की ज़ती हैं, एक अप्राइब 2007 से लेकर के ग्यारवी पंचवर्थी योजना प्राण की गई थी, आप सिंपल कभी कभी आप यह याद रखना कि 277 में कौन सी पंचवर्थी योजन तक यह चल रही है, उसमें अनुमानित क्या होता है, अनुमानित एक जीडीपी, डिसाइड करते हैं कि भारत की जीडीपी कुछ इस परकार से रहेगी, जितनी जीडीपी 9.1, जितनी बड़े की जीडीपी उतना क्या होगा, हमारा देश सक्षम होगा, कैपेबल होगा, के बात करिए थी पहली योजना कुछ खास नहीं थी लेकिन जिटके योजना ये है योजना PC महाल नभीस मौडल पर अधारित थी तो यह थी आपकी सैकिंद और इसका उदेश्ये क्या सकते हैं अब हम बढ़ते हैं आगे अगले पॉइंट की और देखिए क्या हुआ था कि इसमें बड़े-बड़े उद्योग इस्तापिद हुए थे जैसे दुरुगापूर भिलाई राउरकेला के स्पाथ कारखा रे इसी योजना की दुरान इस्तापिब किये गए दारेक्ट हम बात करके योजना अफकास इस अफ़ी में तीन वार्थिक योजना ये तैयार की गए थी ठीक है इसको बोलता है योजना अफकास तो 67 से लेकर के 69 तक ये रहा था या फिर आप ये 1966 से लेकर के 1968 तो 69 ये था आपका योजना अफकास पंच वर्षी योजना का जो मुख्य उदेश्य था वो था गरीबी उनमूलन मतलब गरीबी का अंत करना तो ये इसका में उदेश्य था इस योजना में पहली बार गरीबी तिथा बिरुजगारी पर ध्यान दिया गया अब देखिए आप गरीबी तथा बिरुजगारी उनमूलन से संबंदित कुछ कारे करम चलाए गए थे जैसे होता है आपका अंतियो देय योजना कारे करम कब शुरुआत हुआ था इसका प्राड़म वर्ष क्या है ये है 1977 और परधान मंत्री रोजगार योजना का सब्सक्राइब निए रोजगार कारे करम की सुरुआत हुई थी दोयाच च्हे में अब हम बात करते हैं दस्विय पंचवर्षी योजना के बारे में तो इसका उधिश्य क्या था देसमें करिभी और बेरोजगारी को पूली तरह से क्या करना है समात करना उसकर बाद हम बा है तो इसका मतलब है ग्यारवी का जो है वह है आपका तरीवतम इवं समावेसी विकास करना बारवी पंचवर्षी योजना कब से कब तर स्टाट होई थी अभी ये बारवी चल रही है दोई सत्रा में समात हो जाएगी और योजना के अंत तक सभी गावों को 12 मासी सड़कों से जोड़ना इसका उदेश्य था देकि 12 मासी मतलब कभी भी जाओ तो सभी गाव क्या होंगे सड़क से कनेक्टिविटी इसके काफी स्ट्रांग रहेगी तो ये किसका है उदेश्य कौन सी योजना के अंत बोला गया तो ये बोला गया बारवी अभी हमारी कौन सी चल रही है बारवी तो अभी हम बारवी के बात कर रहे हैं तो योजना के अंत सलकों के साथ में उनकी connectivity रहेगी और देखिए इसमें है GDP का अनुमानित percentage क्या है तो यह है आपका 8.9% और उसके बाद हम बात करते हैं भारतिये सब्सक्राइब देखिए योजना का अनुमान राष्ट्य विकास परिस्थं के द्वारा होता है। करते है सुरेज तन्दुल कर समिती है द्वारा सुझाई गाए फॉर्मिले के तहट निर्धानता रेखा का निर्माण प्रति व्यक्ति उपभोग विया के अधार पर किया जाता है किस पे प्रति व्यक्ति उपभोग विया के अधार पर क्या होता है निर्धंता रेखा का निर्धारन करा जाता है अब हम बात करते हैं कि वर्स 2011 और 12 में केंद्र सासित चेत्रों में निर्धंता परसेंट जनसंख्या दादर एवं नागर हवेली में है और दूसरे इस्तान पर क्या है चंडीगर चेत्र में है कितना परसेंट 21.81 परसेंट जनसंख्या की गरीबी की बात करी जाए तो रेखा से नीचे है वर्स 2011-12 में सबसे कम जो निर्धरम्दा है अनुपात वाले 19 पंजाब में आपका 8.26 निर्धंता अनुपात के ताजा आकलन के लिए सुरे स्तेंदुल का समेती द्वारा सुझाए गये फॉर्मले का परियोग योजना आयोग द्वारा किया गया है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस के वर इतना है अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं करा है तो सबसे पहले प्रेलिस्ट में जाए चैनल को चैनल की प्रेलिस्ट का आप चेक करिए उसके बाद आप डिसाइड करिए कि आपको सबस्क्राइब करना है या लाइक करना अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो आप करना मत भूलना इस वीडियो को लाइक जरूर करना और आपके जोगी प्रेंड को शेर करें और अगर आप चाहें तो हमारे चैनल पर Paytm के मादियम से contribute कर सकते हैं, Paytm नमर आपको मेलेगा description box में, चाहें तो कोई force नहीं है, अगर आप earning source आपके पास में है, अगर आप job करते हैं, तो आप contribute कर सकते हैं, अन्यता, अगर आप student हैं, तो आप contribute बिल्कुल भी नहीं करेंगे, तो इसी के साथ मेलेता हूं, आप स